बहरत में आमतोर पर दो तरह के ग्रह प्रवेश की रस्मिक की जाती हैं. जब एक लड़की की शादी होती है तब वह ग्रह प्रवेश करती है, यानि वो अपने पती के घर में प्रवेश करती है, ये एक बड़ी चीज है. अब ऐसा नहीं होता क्योंकि वे पहले ही साथ रेने लगे हैं पहले बड़ा आयोजन होता था और उन्होंने इसे एक बहुत पवित्र प्रक्रिया बनाया था क्योंकि एक तो ये कि आपके घर में जिस तरह की महिला आती है उससे आपके जीवन की प्रक्रती तै होती है और आप कैसे बच्चे पैदा करते हैं, आपका भविश, आपकी संतान, वे कैसे रहते हैं ये सब कुछ इससे तै होता है कि कि किस किसम की महिला आती है वो एक चीज है दूसरी चीज ये है कि वो कैसे प्रवेश करती है महत्वपूर्ण है कि वो उस घर में प्रेम से प्रवेश करे, ये बहुत जरूरी है कि वो उस घर के प्रती पूरी तरह से समर्पित होने की इच्छा से प्रवेश करे, अगर वो अपने मन में, अपने दिल में कोई और चीज लेकर आती है, तो वो उस परिवार को लाखों अल प्रवेश करती है, तो कल जब वो गर्ब धरन करेगी, तो वो गलत तरह के जीवन को आकरशित करेगी, और गलत तरह के बच्चे पैदा करेगी, जिससे आपको जीवन भर कश्ट पहुंचेगा, है न, अगर कोई बच्चा आपके घर में आता है, तो वो भैंकर परेशानी पै बहुत महत्वपून है, इसलिए घर में प्रवेश करने से जुड़ी कई रस्में हैं, ये ग्रह प्रवेश है, ये एक पुराना घर है पर वो प्रवेश कर रही है, तो इससे जुड़ी बड़ी रस्म होती है, धीरे धीरे ये रस्म छोटी और ज्यादा छोटी होती चली ग आज शादी मतलब है कि आप सोचते हैं कि दो लोगों के बीच थोड़ा सा रोमांस पर पहले वे इसे ऐसे नहीं देखते थे। कि वो घर में सही तरीके से प्रवेश करें। दूसरी तरह का ग्रह प्रवेश तब होता है जब आपने नया घर बनाया हो और आप, आपका परिवार उस घर में रहना शुरू करना चाहता है। तो आप चाहते हैं कि घर में आपकी प्रवेश करने से पहले वो सही स्थिती में हो घर का डिजाइन, घर की सुन्दरता, किस तरह का पेंट हो, किस तरह का ये हो, वो हो, ये सब अलग चीजें हैं, वो भी महतुपून है पर उस जगा की उर्जा कैसी है, ये बहुत ज़ादा महतुपून है तो इससे पहले कि आप वहां रहें, कोई भी ऐसे घर में कभी नहीं सोता था, जिससे पवित्र न किया गया हो तो ये स्थान की प्रान प्रतिष्ठा करने का एक छोटा रूप है घर में रहने से पहले घर को उस थान को प्रान प्रतिष्ठा द्वारा पवित्र किया जाना चाहिए, वरना लोग वहां जाकर नहीं रहेंगे ये सभी चीजें जो की जातीं थी, वो मुख्य रूप से जीवन उर्जा का एक उन्नत रूप बनाने के लिए की जातीं थी ताकि वहां रहने वाले लोग स्वभाविक रूप से खुशाली की उर्बढ़ें और ये समझ की किसी भी इंसान को आप्रतिष्ठित स्थान में नहीं रहना चाहिए एक ऐसी चीज है जो इस संस्कृती में गहरी बैठी हुई है क्योंकि ये बिल्कुल ऐसा है मानों आप धर्ती में पौधा लगाते हैं और अगर उसकी जड़ें अच्छी उपजाव मिट्टी में होंगी तभी फूल खिलेंगे फल लगेंगे जिस मिट्टी में ये जड़ें हैं अगर वो परियाप्त सम्रुद्ध नहीं है जीवन को कायम करने के लिए परियाप्त उन्नत नहीं है तो फूल और फल नहीं आएंगे अगर वो आते भी हैं तो बहुत कम होंगे कभी भरपूर फूल नहीं आएंगे पौधा कभी भरपूर फल नहीं देगा तो जीवन के इन पहलूँ पर हमने हमेशा अथ्यदिक ध्यान बहुत महतु दिया आप क्या खाते हैं ये बस उसके बारे में नहीं है ये आप किस तरह का काम करते हैं ये बस उसके बारे में नहीं है आप किस तरह के स्थान में रहते हैं? पूर्व में ये बहुत महतुपूर है. तो लोग जो भी सबसे अच्छा तरीका जानते थे, उसके मताबिक उन्होंने हमेशा अपने घरों को प्रतिष्ठित किया और उसके बाद ही उसमें रहने गए. अगर राजा समझदार और दयालू थे, तो वे पूरे शहर को प्राण प्रतिष्ठित कर देते थे. वे शहर में तमामों स्थान बना देते थे, ताकि पूरा शहर प्राण प्रतिष्ठित हो जाए. वे चाहते थे कि हर कोई प्राण प्रतिष्ठित स्थान में रहे चाहे आप सडक पर घुमें या आप धंदा करें या आप उस शहर में रहते हैं तो हर किसी को एक प्राण प्रतिष्ठित स्थान पर रहना चाहिए क्यूंकि अगर आप उन्नत इंसानों की पीढियां बनाना चाहते हैं तो आपको इस किस्म का स्थान चाहिए वरना बस संयोग से या व्यक्तिगत प्रेरणा से ही कोई कुछ बन सकता है आप शांदार लोगों की पूरी पीढियार नहीं करेंगे इस संस्कृती ने ग्यान का भंडार और आत्म ग्यानियों की कतार पैदा की है हर पीढियी ऐसा बस इसले पैदा कर पाई क्यूंकि उन्होंने ऐसे कई पहलूओं का ध्यान रखा इस धर्ती पर और कहीं भी लोगों की एक पीढियी भी ग्यान की गौरवशाली उचाईयों तक नहीं पहुँची है जितनी यहां पहुँची है पर पिछले कुछ सौ सालों में वो सब तूट फूट गया पिछले 800 या 900 सालों में ये बुरी तरह खत्म हो गया क्यूंकि आकर्मन हुए लोग दूसरी जगा चले गए और भी दूसरी चीज़ें हुई मैं बता रहा हूँ आप असाधरन बुद्धी वाले अत्यंत उर्जावान इंसान तयार कर सकते हैं ऐसा इंसान जिन में जबरदस्त उर्जा और बुद्धी मत्ता और अक्षमता हो अगर आप विशाल प्राण प्रतिष्ठित स्थान बनाते हैं हर घर में होता था, हर घर में साल में कम से कम एक बार जरूरी रस्में और प्रक्रियाएं संचालित की जाती थी, ताकि घर का वातावरण उन्नत हो सके। सामाज की दुनिया पूरी क्षमता को जाद से जादा पैसा कमाना समझती है। सफलता के बारे में उनकी सोच इतनी अपरिपक हो गई है। सफलता की आधुनिक सोच दुरभाग्य से बहुत प्रारंभिक और घटिया है। आप सामाजिक सीड़ी में कितने ऊपर तक चड़ सकते हैं, आपने कितने पैसे कमाये हैं, सफलता की पूरी सोच बस इतनी है। तो सफलता की सोच पहले ऐसे नहीं थी, ये बहुत व्यापक और बहुत गहरी थी। किसी को सफलता भी माना जाता था, जब वो आनंद की एक खास अवस्था में होता था। अगर वो खुद को और आसपास की दुनिया को जानने की अवस्था में होता था, और उसका समाजिक रूप से सम्मान था, और सांसारिक रूप से वो सम्रुद्ध था, और साथ ही वो अपने परिवार, मित्र और समाज का प्रेम अर्जित कर पाता था, सिर्फ तभी उसे सफ पिछली पीडी तक भी ये बातचीत लगभग रोज होती थी, लोग कहते थे, क्या फरक पड़ता है कि आपके पास कितना पैसा है, क्या आपने लोगों का प्रेम कमाया है, क्या आपका परिवार आपसे प्रेम करता है, क्या आपके आसपास रहने वाले लोग आपसे प्रेम कर तो ग्रह प्रवेश बस यही था, कि आप इस पौधे के विकास के लिए सही किस्म की मिट्टी बनाना चाहते हैं, ताकि वो फूले फले, अगर उसे ठीक से किया जाता है. चाहते हैं, ताकि वो फ्र ओले लेश लिए भ्रह चाहते हैं, ताकिल झाना चाहते हैं, ताकिल वो